Hello and welcome to the world of Civil Guruji. Civil Engineer Training Institute में आप सभी का स्वागत है. मैं सुधीप कुमारवाल, Structure Designer और Corporate Trainer और आप सभी के लिए Civil Guruji. आज का टॉपिक है BBS Excel में कैसे सॉल्व कर सकते हैं? उसमें भी और स्पेसिफिक बोलू हूँ तो Beam का Type 1. एक अपने हिसाब से नाम दिया हूँ, Type 1 Beam को कैसे सॉल्व कर सकते हैं Excel में? सिर्फ आपको Given Data लिखना पड़ेगा, उसके आगे का काम Excel कोड़ करेगा. अब इस Beam का Excel बनाएंगे, जिसके Help से ये पूरा BBS निकलेगा. उसके लिए सबसे पहले इस Beam को समझते हैं. इस Beam में क्या क्या चीज दिया है, मैं Beam को हर दम एक Member और Support के हिस्से में डिवाइट कर देता हूँ. जैसे सबसे बीच में देख रहे हैं अपने लोग को एक Member, एक Support, एक और Support. अब Beam Type 1 का मतलब क्या हो रहे हैं? कोई सा भी Member जिसमें दो Support है और एक Member है, वो आपका Beam Type 1 हो जाएगा. अब इसमें भी हम जो Solve करने हैं उसको देखें तो, जो Support 1 है, वो Column है, जो Support 2 है, वो आपका Beam है, और पीच वाला जो Member है, हर दम वो Beam ही रहेगा. Member आपका Beam ही रहेगा. इस Beam में कौनसी बार कहां पर प्रोवाइड किये है, उसको एक बार देखते हैं, कहीं वो उसको आपको डीटेल में देखना है, तो आप Corporate Training Course में जा सकते हैं, Corporate Training Course में बार बेंडिंग शेडियूल में वो पूरा डीटेल में बताया गया है, कि कौन साइन रिंपोस्मेंट क महां दिया गया है, ड्राइं को कैसे रीट करें, वो पूरा डीटेल में बताया गया, उसके बार उसका Manual Calculation भी पूरा दिया गया है, आपको इसके बार बार में और जाना है, तो कौल करो 9 11001234 में, तो फिर से ने रिपीट कर ओ नमबर, कौल करो 9 11001234, अब जल्दी से दे लिखते हैं इस beam में क्या क्या reinforcement दिया हुआ है सबसे पहले यहां पर यह टॉप एक्षा दिया गया है उसके बाद जो आपका स्टार्टिंग से लेके end तक जो बाद जा रही है जो टॉप में है वो आपकी हो गई टॉप में इन बाद और जो आपको यह राइट साइड में बा बाता होगा अब बॉटम की बात करें तो बॉटम में बार क्या हो गई आपकी स्टार्टिंग से लेके जो end तक जा रही है जो की है दो बार 16 mm की और बॉटम एक्षा क्या हो गई आपकी एक बॉटम एक्षा हो गई 16 mm की तो टॉप में बार कितनी हो जाएगी दो बार 12 mm की अब top extra कितनी होगी, 5 bar 12 mm की वहाँ present है, जिसमें से 2 main bar है, तो आपका कितनी बची, 3, तो 3 top extra left side में, 3 top extra right side में, अब bottom main bar को देखने हैं, तो कितना है, 2 bar 16 mm का, और bottom extra 1 16 mm का, तो इसको पूरा लिख लेते हैं, मैं एक point फिर से बोर रहा हूँ, यहाँ पर अभी bar bending schedule का manual calculation पर मैं ज्यादा focus नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर direct मैं focus करूँगा कि उसको Excel में कैसे कर दे, इसके कान याला पार्ट में बहुत जल्दी जल्दी आगे बढ़ते जाऊँगा, दिखते हैं, cutting length और top main bar कैसे निकाल सकत हैं, बाहर का cutting length निकालना तो उसको छोटे-छोटे इस से में divide कर सकता हूँ, जैसे development length 1, मतलब जो support 1 के पास है, उसकी total length जो development length को छोड़के, और पर से support 2 में जो development length है, minus पूरा bend deduction, इस तरह से छोटे हिच्समे में मैंने divide कर दिया, अब जो 15 into 12 दिख रहा है, यह क्या होगे आपका development length, column के कांड़, और जो total length के कांड़ हो रहा है, उसका calculation कुछ इस तरह से, 3000 उसकी total length थी, minus 400 by 2, minus 200 by 2, 400 by 2 आपका column support के कांड, 200 to beam support का आधा, अब beam में length कैसे निकालते है, development length, beam का total width कितना है, 200, 200 लिखे, minus 25, उसका एक side का cover जो edge में, plus 300 उसकी depth, minus cover नीचे का 25, उपा का 25, यह आपका चीज हो गए, minus bend deduction, 2 into 2 into 12, मतलब 2 bend है, 90 degree के, बार का size 12 है, फिर से वही बोह आऊ, इसको आपका लोग समझना चाहिए, तो सबसे पहला part क्या है, आपका development length, एक support का, दूसरा part, जो आपकी पूरी total length है, तीसरा part, किनारे का development length, minus bend deduction, हम Excel में जब बना रहे है, beam type 1, तो एक, सिर्फ एक beam के लिए नीच बना रहे है, बहुत सारे, अलग अलग बीम के लिए type 1 है, तो उसके का अब एक और case देखते हैं, कि उसका top length कैसे निकलता, पैटन सबका सेम रखते हैं, इसमे भी आपकी top main by 12 mm की है, इसका cutting length निकाल है, तो सबसे पहला development length support 1 में, plus total length, plus development length support 2 में, minus bend deduction, सेम सरी के से निकल सकता है, मैं अभी calculation में नहीं जा रहा हूँ, calculation आप कर सकते हैं, अब देखते हैं, Excel में कैसे solve कर सकते हैं, सबसे पहले, just type का beam solve करें, उसका नाम दे देते हैं, beam type 1, उसको color देना है, अपने इसाब से color दे या पर given data था, वो लिखना चालो कर रहें, जैसे सबसे पहले support 1, आपका यहाँ पर support 1 था, support 2 है, और बीच में member है, तो support 1 कितना है, क्या है, column, column लिख दिए, बीच में member है, member लिख दिए, किनारे में support 2, और support 2 क्या है, beam, beam लिख दिए, अब उसकी width कितनी है, देखें यहाँ यहाँ पर कितनी है, 400, length कितनी है, beam की, 3000, 3000 लिख दिए, और आखरी वाले support की कितनी है, 200, 200 mention कर दिए, यह center to center है, यह ध्यान रखेंगे, यहाँ पर जितनी depth है, और width है, दोनों की requirement है, depth peak आपकी कितनी है, 300, 300 mention कर देंगे यहीं पर, इसके बाद clear cover कितना दिया है, और number of item, और shirups के detail, 8 mm की, 130 की spacing, अब beam section, आपका जो main beam है, उसकी बात हो रहा है, clear cover कितना है, 25 mm, number of items क्या है, जितने number of, बार यह beam, आपकी drawing में रिपीट हो रहा है, उसको number of items हो रहा है, beam section क्या हो गया, यह जो आपकी main beam दिखती है, उसका section क्या है, यहाँ आप 200 cross 300 लिख देंगे, आप त्वासा color कर लेते ह अपने साब से, यह आपके input data है, जो जो input data है, मैं उसको अधिक तक color red करता हूँ, जिससे identify में असान हो, अब यहाँ पर bar details लिख देते हैं, top main bar जैसे, फिर top extra, add support 1, और top extra, add support 2, similarly bottom main bar और bottom extra, bottom extra 1 और 2 नहीं होगा, क्योंकि bottom extra member में ही होता है, बीच में ही होता है, cell को तो अरेंज कर लिए, अब detail आपको पता है, दो बार 12 mm की थी, तीन बार 12 mm की, top extra support 2 में भी 3 बार 12 mm की, और bottom main bar, दो बार 16 mm की, एक बार 16 mm की bottom extra, इस तरह से आपने fill कर लिया, इनको भी color red कर दिया, क्योंकि यह input data थे, अब थोगा तरह अच्छा दिखाने के लिए, तो चीजें चेंज करते हैं, जैसे यह 400, 3000, 200, 300, अलग अलग जो unit दिखती है, उसके आके mm होता, तो ज्यादा अच्छा लगता, एक मैं आपको इस वीडियो में अभी दिखा रहा हूँ, बाकी के लिए मैं अभी fast forward कर दूँगा, क्योंकि वीडियो बनना बहुत बड़ा बन जाएगा, control दबाके, जितने जितने चीज के आके, मुझे mm लिखना था, उसको select किया, उसके बाद control 1 प्रेस किया, नमबर में किया, नमबर में custom, custom में जो जनलर टाइप लिखा है वहाँ पर, वहाँ पर hash, hash आपके कोई भी नमबर को इंडिकेट करता है, और inverted comma में mm लिख दिया, inverted comma start भी किया, end भी किया, तो आपको कुछ इस तरद से दिखेगा, जैसे 400, 3000, 200 mm, 900 mm, इस तरद से हो गया, अब इसी तरद से आप आगे जितना जैसा करना है आप कर सकते हैं, और इसको पूरा detail में सीखना है, तो आप corporate trading course में, power bending advance में जाके सीख सकते हैं, तो आप में इन बार निकालना है तो उसमें अपने लोग को तीन चीज का रहांद रखना पड़ता है, development length पहला support 1 में, उसका total length और development length उसका आगरी support में, थोड़ा सा तरीका change हो रहा है इसमें solve करने का, जैसा basic में हुआ था उससे, क्योंकि इसमें हुआ है एक Excel, एक format generate करें हैं, जो हर pattern में आपको follow होगा, तब development length support 1 और support 2 का देखते हैं कैसे निकाल सकते हैं, heading देती है, development length of support 1 और development length of support 2, दो अलग-अलग cell में, अब यहाँ पर development length लिख रहे हैं, development length column के case में क्या होगा, यहाँ पर लिखता हूँ, column का development length क्या रहेगा, 50 into d और जब इसका end support beam रहा तो, आपका जो भी width है, जैसे अभी अपने case में 200, minus clear cover, plus depth, minus clear cover, minus clear cover, यह point clear है, आपका column है, तो development length यह रहेगा, beam है, तो यहाँ development length लेंते हैं, अब मुझे यहाँ पर फिर दो condition होड़ा है, हो सकता है, कभी मेरा support यहाँ का beam हो, यह column हो, या फिर दोनों beam हो, दोनों column हो, तो फिर से आपने लोग condition develop करेंगे, if, equal to डाले, if लिखे, bracket, logic क्या, यहाँ पर column लिखाए, तो आपको 50 into d लिखना है, तो column is equal to, अब inverted comma में लिखेंगे, क्या column, यहाँ पर column है, तो development link क्या होगी, 50 into dialogue bar, और कहीं नहीं है, तो नहीं होगी, तो अभी आपन लोग उसको एक second में देखते हैं, यहाँ पर भी मैं सिर्फ जीरो लिख देता हूँ, कहीं यहाँ नहीं होगी, तो अब यहाँ पर कहीं beam लिखा होता, जैसे support beam है, अब यहाँ पर समझो, beam है, तो beam का आपको section पता होता, 200, और उसकी depth भी पता होती, 300 माल लेते हैं, अब इसको solve करते हैं, अब यहाँ पर beam लिखा रहेगा, तो आप कैसे solve करना है, यहाँ पर देखे, 200, minus, cover, plus, उसकी depth, minus, cover, minus, cover, enter, अब देखे, यहाँ आपर column है, column लिख दीजिए वापस, 400, यहाँ पर तो कुछ नहीं, delete कर देते हैं, क्या हुआ, यहाँ पर लोग फॉर्मला बना रहें, यह फॉर्मला इस सेल अभी blank है, जब आप beam लिखेंगे, तो वह active हो जाएगा, यह बहुत important है, इसको समझने की कोशिश करेंगे, अब ऐसी support to की ब inverted comma में column लिख दिए, अब यह जब column है, तब क्या होगा, true condition, comma डाला में, true में क्या लिखने है, 50 into diameter और बार, 50 into diameter और बार, अब कहीं यह नहीं हुआ, यहाँ पर जैसे लिख है beam, यह column नहीं हुआ, beam हुआ तो, beam का section, minus clear cover, plus, beam की depth, minus, दो बार clear cover, bracket बन, enter, तो value मिल गए, अब इस तरह से पूरे का बनाएंगे, इसकी development length निकालते हैं, तो क्या हो जाएगा, if, bracket, क्या, support one की निकाले हैं, तो support one पे click किए, is equal to, inverted comma में column लिख लिए, inverted comma बंद किए, अब कहीं यहाँ पर column लिखा हुआ है, comma डाले, तो अब क्या करना आपको, 50 into d, 50 into d, अब d कॉन सा लेंगे, यह तीनों तो बाना है, कोई सा भी ले लूँ, नई, जब आप support one के लिए solve कर रहे हैं, top extra तो support one की ही लेना, comma, false हुआ तो, यहाँ पर beam का width लिखा रहेगा, minus, उसका clear cover, plus, beam की depth, minus, two times clear cover, bracket, close, enter, similarly, यहाँ पर लिखेंगे, if bracket, यहाँ पर जो लिखा ह है, वो कहीं, column है, यहाँ पर caps lock on करके लिखें, off करके लिखें, मतला वे एक ही है, comma, कहीं यहाँ पर beam के जागे, column लिखा रहेता, तो आपके development लेन क्योंता, 15 to diameter, अब वो नहीं लिखा तब, 200, minus, 25, plus, 300, minus, 25, minus, 25, bracket, close, enter, अब यही मुझे बार बार लिखना है, थोगा सा मैनज जादी लग रही, तो इसके लिए क्या कर सकते हैं, देखें, आपका change क्या हो रहा है, सिर्फ एक ही cell change हो रहा, बाकी cell common है, चाहें तो आप इसको copy कर सकते हैं, यहाँ पर paste कर दिए, double click किये, यह formula अभी यह इसका है, इ यह पूरे formula को copy किये, escape दवाए, यहाँ पर paste कर दिए, simple drag किये, copy, escape, paste किये, paste करने के बाद ध्यान रखेंगे, formula सही है कि नहीं हो चेक करेंगे, जैसे अब मैं इसका formula बार से change कर रहा हूँ, आपको आपका चेक करना होगा, तो क्या करना, हर को अलग लग reinforcement size दे के देख लेना, सब की value अलग लगाईगी, क्यों सब का particular diameter से relation है, control z का दिया हूँ, यह अब development length निकल गई, यह काम करनी था, यह सिर्फ सब जाने के लिए आखा था, इसको अलग कर दिखा हूँ, अब beam के लिए फिर से condition लिखेंगे सब, serial number, description, यह पूरे condition लिखिए, मैं अभी इसको arrange निकल रहा हूँ, जादा दूर-दूर हो जाएगा, तो एक बार में विंडो में नहीं दिखेगा, जैसे यह बो रहा हूँ, अब एक बार में पूरी चीज़ नहीं दिख रही, इसके क condition करना पड़ता है, beam name, b1, b2, b3, इस तरह से, direct name, oblique, id of beam, जैसे आपका beam, b1 design कर दे, अपन लोग क्या कर दे, कोशिश करते हैं कि अब उपर ही पूरा जो given data आपका यह यहाँ पर खताम हो जाए, आपको यह sheet direct मिल जाए, तो description में गए, equal to beam id, description में अपना आप आगया, आप beam b1 solve कर दे, सबसे पहले, यही अलग लगता है कि beam है, इसी को पूरे को copy कर देते हैं, यहाँ पेश कर दिया, अब number of items, number of items क्या हो जाएगा, equal to, number of items में क्लिक क्या दिए, और dollar sign डाल दिए, enter, जैसी डाले, आप इसको direct direct कर सकते हैं, आज में इस वातर चल्दी जल्दी कर रहा हूँ, कहीं आपको detail में इसको step by दोली देखना है, तो आप corporate training course में आ सकते हैं, वहाँ आपको detail way पे ही दिखा रहा है, अब diameter of bar, diameter of bar कहां से मिलेगा, यहां से, equal to 12 में click कर दिये, number of bar यहां से, अब यह चीजें तो line से पूरा same है, जैसे इसी के नीचे रहेगा यह 12, तो आप चाहें तो इसको drag कर सकते हैं, ऐसा drag क्यों कर पा रहा हूँ, क्योंकि यह same order पे, जिस order पे यहां लिखा हूँ, उसी order पे यहां लिखा हूँ, इसके काण, LD, development length, एक side की, development length, दूसी side की, दोनों को add कर रहें, plus length, length की है आपका, यहां से यहां तक clear वाला, minus bend, सबसे पहले, left side से चलते हैं, support 1, support 1 का development length, यहां लिखा है, plus length, 3000, minus 400, divide by 2, minus 200, divide by 2, plus, दूसे side का support, minus bend, bend कितना, 2 into, 2 into, die of bar, अब die of bar, यहां से भी ले सकते हैं, यहां से भी ले सकते हैं, आपकी मर्जी, यह आपका cutting length निकल गया, mm में निकला है यह, meter में करने के लिख, starting bracket, end bracket, divide by, thousand, अब इसके बाद, top extra on support 1, top extra on support 1, अब top extra की length निकलना है support 1 में, कितनी है, तीन बार, 12 mm की, तो इसका length क्यों दो जाएगा, यहां से यहां तक, जिस तर्व की बार निका गए, उसके बाद यह जो length आएगी, वो minus bend, यहां अभी हमने top extra 1 की length, top extra 2 की, और bottom extra की length निकलना है, कुछ नहीं दिक्कत है, यह पूरा का पूरा, बाजू में, भटा देंगे, सब के length निकले, simple select कीजिए, यह जैसी एक move cursor आ रहा है, इसको बोलते है move cursor, click करके drag कर देंगे, पूरे formula बैसी रहेंगे, कोई formula चेंज नहीं होगा, कुछ इशू नहीं, जितना measurement था, वो drawing में जाके देख लेंगे, 800, यहां पर 800 रिख दिये, यह भी 800, आपका bottom extra कितना था, 1500, तो मेंशन कर देंगे, अब इसके बाद यह इसको भी red कर लिया, इसको भी आप हम लोग को input करना है, मैं input जितने भी टाते हैं, उसको that sign से indicate करता हूँ, हम लोग top extra देख लिए थे, top extra कैसे निकालते हैं, बापस चलते हैं Excel में, और इसकी value input करते हैं, तो इसका formula क्या हो जाएगा, equal to 600 plus 800 minus divide by 2, यह आपका development length हो गया, यह आपकी length हो गई, minus bend detection, इसमें एक तर bend हो रहा है तो, 1 into 2, मतलब 90 degree into diameter of bar, enter, फिर से कर सकते हैं, एक bracket starting में डालेंगे, एक bracket end में डालेंगे, divide by 1000, अब support 2 को solve करना है, equal to, bracket अभी से डाल देता हूँ मैं, support 2 में development length किस की आईगी, support 2 की आईगी, plus length 800 minus beam का आधा, minus 1 into 2 into diameter of bar, bracket बंद, divide by 1000, अब उसके बाद bottom main bar, top main bar और bottom main bar के निकालने के तरीका है, same रहेगा, बस क्या change होगा, bottom main bar के reinforcement use करेंगे, ये value bottom extra की थी, तो bottom extra में डाले, bottom main bar के निकालने के लिए, equal to, bracket डाल देता हूँ अभी से, development length, plus, आपकी length निकालने का तरीका क्या था, 300 minus 400 divided by 2, minus 200 divided by 2, अब ये length हो गई, plus, दूसरे तरफ का development length, minus, bend deduction 2 into 2 into, die off, bar, enter, divide by 1000, अब यहाँ पर ध्यान देखें, top main bar और bottom main bar की length अलग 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 आ रही है, ये अलग अलग क्यों है, क्योंकि bar size अलग है, जैसी आपकी bar size same होगी, दोनों का length same हो जाएगा, इसी कारण मैं अलग बार size का लेकी किया हूँ, जिससे difference पता रहे, bottom action निकालने का तरीका, is equal to, bottom action में कोई भी development length होगी, नहीं, वो simple peach का part है, divide by 1000, अब bottom action में कोई भी नहीं रहेगी, इसको अलग का देते हैं, total length निकालने का तरीका, cutting length into dia number, unit weight, d square by 162, total weight आप निकाल सकते हैं, कैसे unit weight into total lencer, किसी और वीडियो lecture में आपको ये भी दिखाऊँगा, कि 8 mm, 10 mm, 12 mm, 16 mm, automatic अपने आप आजाएंगे, आपको खुद से लिखने की ज़र्द नहीं है, आज के लिए इसको past forward कर रहा हूँ, आज अभी जैसे अपने लोगोंने total length, unit weight और total weight निकाला था, वही formula उपर से लेके नीचे तक सब में same लगेगा, तो उसको direct select करके, drag कर सकते हैं इस तरह से, इस शिरब भी का calculation इसकी तरह से automatic हो सकता है, वो कैसी दिन, वो किसी all lecture में आपको बताऊंगा, कहीं आपको अच्छा लगा होगा, तो like करो, चैनल को subscribe करो, कहीं आपको लग रहा है कि इस शिरब भी आपको निकालना सीखना है, तो आप कमेंट कीजिए कि शिरब का भी बताईए सर, मैं उसको भी add कर दूँगा, वो भी एक complete वीडियो है, वो भी 5-10 मिनिट लगेगा, एक सिस शिरब का formula बनाने में, फिर उसके बाद आपको कभी calculation नहीं करना पड़ेगा, कहीं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो like करें, कहीं आपको लग रहा है आपकी कोई friend की help हो सकती है, तो share करें, और channel को subscribe करना ना भूले, मिलते हैं अगले lecture में,